आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गुजराती स्टाइल बहुत ही मज़ेदार लाल मिर्च की अचार की रेसिपी। इस अचार में मैंने थोड़ा सा वेरिएशन किया है, आप इसे अपने ट्रेडिशनल तरीके से भी बना सकते हैं। इस अचार को बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है, तो आप इस रेसिपी को एक बार तो ज़रूर बनाएँ। गुजराती स्टाइल बनने वाली लाल मिर्च की बहुत ही टेस्टी और झटपट अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम ये फ्रेश वाले लाल मिर्च लिए हैं। इसे मैंने अच्छे से धो के कपड़े से पोंछ लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो हम इसके एंड पार्ट को ऐसे काट के निकाल लेंगे और उसके बाद दो या तीन हिस्सों में हम इसे कट कर लेंगे ऐसे। तो मिर्ची अगर ज़्यादा बड़ी है तो तीन हिस्सों में काटें, नहीं तो दो हिस्सा काफ़ी है। फिर सेंटर से काट के हम इसके बीज को निकाल देंगे। यहाँ पे बीज को हम नहीं इस्तेमाल करेंगे, लेकिन अगर आपको पसंद है तो आप इसे ऐड कर सकते हैं, फेंके नहीं। अब हम यहाँ पे इसे दो टुकड़ों में ऐसे काट लेंगे। ये देखिए, तो हमें ना बस मिर्ची के ऊपर वाले कवर को इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे इसी तरीके से हम सारी मिर्ची को कट कर लेंगे। ये देखिए, इतनी बड़ी होनी चाहिए। मिर्ची को हम कट करके अलग एक बर्तन में रखते जाएंगे। और यहाँ पे जो इसका एंड वाला पार्ट है और बीज है ना, उसे फेंके नहीं, उसकी चटनी बहुत अच्छी बनती है। तो इसकी चटनी की रेसिपी मैंने पहले वाले वीडियो में डाला है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं कि इस वाले पार्ट को आप मूंगफली और थोड़े से लहसुन अदरक डाल के आप उसे कैसे ब्लेंड करके बहुत ही टेस्टी चटनी बना सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने सारी मिर्ची को कट कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। तो नींबू का रस जो है वो हमें ज़्यादा यूज़ करना है। तो यहाँ पे एक बड़े नींबू को ऐसे निचोड़ के डाल दें। इस वाले अचार में नींबू की रस की क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा यूज़ होती है। यहाँ पे सिरका वगैरह हम नहीं ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक नींबू निचोड़ दिया मैंने। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हल्दी और नमक। तो एक से डेढ़ छोटी चम्मच आप इसमें हल्दी का पाउडर डाल दें और स्वाद के अनुसार नमक, या फिर एक छोटी चम्मच आप यहाँ पे नमक डाल दें। तो मिर्ची में ना हमें ऐसे हल्दी, नमक और नींबू मिला के 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है। उसके बाद हम इसे धूप में सुखाएंगे। तो जब आप इसमें हल्दी नमक ऐसे मिक्स करके रखेंगे ना तो इससे पानी निकलने लगेगा। तो हमें क्या करना है, उस पानी को इस्तेमाल नहीं करना है, बस इसमें से ये मिर्ची निकाल के और धूप में रख देना है। तो 15 मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे और उसके बाद 15 मिनट के बाद क्या करेंगे ना कि यहाँ पे ये देखिए, इसे एक बार मिलाएं तो यहाँ पे जितना मॉइस्चर है ना नमक की वजह से वो सारा एक साइड हो जाएगा। तो हमें क्या करना है कि एक न्यूज़पेपर लेना है और उसके ऊपर इस मिर्ची को ऐसे स्प्रेड कर देना है। न्यूज़पेपर जो है वो एकदम ऐसे जितना मॉइस्चर है या इसके ऊपर जो पानी है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। न्यूज़पेपर की जगह आप सूती के कपड़े या फिर स्ट्रेनर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसे अच्छे से स्प्रेड कर दें और इसके बाद हम इसे कड़ी धूप में तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि मिर्ची जो है वो सूख जाए। हमें इसमें मॉइस्चर बिल्कुल नहीं चाहिए। तो यहाँ पे मिर्ची जो है ना वो हल्दी, नमक और नींबू को एब्सॉर्ब करके ऐसे ड्राई हो जाएगा। तो जब तक ये सूख रहा है ना तब तक हम मसाला बना लेते हैं। तो इसका मसाला बनाने के लिए हम लेंगे चार बड़े चम्मच पीले वाले सरसों, एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया ले लेंगे, एक छोटी चम्मच मेथी के दाने ले लेंगे, एक बड़ा चम्मच हम इसमें सौंफ ले लेंगे और इन सबको ऐसे भून लेंगे।
मसालों को हम थोड़ी देर के लिए ऐसे धीमी आंच पर रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही मसालों से अच्छी खुशबू आने लगे, गैस को बंद कर दे और इसके बाद हम इसे हटा के ठंडा कर लेंगे और इसका एक दरदरा पाउडर बना लेंगे। तो इस अचार में और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, बस यही दो तीन चीज़ चाहिए होता है। अब हम क्या करेंगे, साथ में ही एक तड़के पैन में तेल गरम कर लेंगे। तो एक चौथाई कप आप जो भी तेल खाते हैं या फिर अचार में इस्तेमाल करते हैं उसे आप गरम कर लें। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा, गैस को बंद कर देंगे और इसे हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। तो यहाँ पे ना हमारी मिर्ची जो है वो ड्राई हो चुकी है। ये देखिए, जब मिर्ची सूखती है ना तो उसके जो शेप है वो ऐसे थोड़े श्रिंक हो जाते हैं। तो अब हम चलते हैं फाइनल प्रोसेस में, जहाँ पे हम अचार बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए एक बड़ा बर्तन ले लें और इसमें जो हमने मसाले ग्राइंड किए ना वो डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे हींग। तो एक छोटी चम्मच आप इसमें हींग डाल दें, हींग का टेस्ट इसमें ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ में ही हम इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसके बाद नमक डाल देंगे। ध्यान रहे नमक हमने पहले भी डाला है तो नमक की क्वांटिटी हिसाब से डालें। इसके बाद ये गुनगुना तेल डाल देंगे। तो गुनगुना तेल जो होता है ना वो मसालों को और ज़्यादा अच्छे से पका देता है। मिला दें इसे अच्छे से। इसमें लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं होगा क्योंकि मिर्ची जो है वो ऑलरेडी तीखी रहती है, तो इसे हम ऐसे ही रखेंगे। अब हम क्या करेंगे ना कि इसमें डाल देंगे नींबू का रस। अब आप बोलेंगे कितना नींबू, तो इस अचार में जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि नींबू का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे हम एक नींबू का रस जो है वो वापस इसमें डाल देंगे। तो पहले भी हमने एक नींबू डाला था और अभी भी एक नींबू, दो नींबू हमें इस्तेमाल करने हैं 300 ग्राम मिर्ची में। मिला दें इसे अच्छे से। तो ये हमारा मसाला जो है वो बन के तैयार है। अब हम इसमें ये लाल मिर्च डाल देंगे जो हमने ऐसे सुखा के रखे हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। तो जैसे ही मिर्ची मसालों से मिक्स होगी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो यहाँ पे ना ये जो अचार है वो तुरंत ही रेडी हो जाता है खाने के लिए। लेकिन अगर इसको आपको अच्छे से बनाना है ना, मतलब और अच्छा एकदम ऑथेंटिक वे में, तो हम इस अचार को ऐसे ही चार पाँच घंटे के लिए रख देंगे या ओवरनाइट रख दें। तो उससे क्या होगा, मिर्ची जो है वो मसालों को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा और उसके बाद इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मैं इसे ढक के चार घंटे के लिए रख देती हूँ। चार घंटे बाद आप इस मिर्ची को ऐसे किसी भी क्लीन जार में जो ड्राई हो या फिर किसी एयर टाइट टिफ़िन में भी भर के रख सकते हैं। आप इस अचार को फ्रिज में रखिए, फ्रिज के बाहर नहीं रखिए क्योंकि हमने इसमें विनेगर नहीं डाला है, नींबू का रस का इस्तेमाल किया है। तो अगर आप बाहर रखेंगे ना तो यह अचार जो है वो ख़राब होने के चांसेस रहेंगे। तो आप इसे ऐसे बॉटल में भर के और फ्रिज में करके रख दे। आप इस अचार को आठ से दस दिन तक आराम से खा सकते हैं। इसे झटपट अचार बोला जाता है। इसे बनाना भी आसान है और पराठे के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है। मतलब मेथी का थेपला हो या मेथी का पराठा, उसके साथ तो ज़बरदस्त लगता है। आप इसे ट्रैवल में ले जा सकते हैं। बच्चों को भी ये अचार बहुत ही पसंद आता है क्योंकि ये जो मिर्ची होती है ना वो तीखी नहीं होती है। हमने उसके सीड्स निकाल दिए, प्लस हमने लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है। साथ में ये जो नींबू का खट्टापन है वो बहुत ही अच्छा फ्लेवर लेके आता है इसमें। तो आप इस मिर्ची के अचार की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की अचार की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।